नमस्कार दोस्तों, Competition Community के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। और Competition Community द्वारा ये जो एमसीक्यू सीरीज चलाया जा रहा है, इसमें इंडियन इकोनॉमी सब्जेक्ट पर बेस्ड एमसीक्यू सीरीज लेकर मैं हूं आपके साथ Akash Singh. Indian economy subject पर यह दूसरा वीडियो है, पार्ट टू है ये। पहले पार्ट पर वीडियो आप लोगों ने ऑलरेडी देख लिया होगा। दो ही पार्ट इंडियन इकोनॉमी पर आधारित आने वाला था, ये डिसाइड हमने किया था कि दो ही पार्ट आएगा, तो पहला पार्ट आ गया, दूसरा पार्ट ये है। इस वीडियो में भी कोशिश यही रहेगी कि कंसेप्चुअल क्वेश्चन के साथ साथ में फैक्चुअल क्वेश्चन को भी मैं सम्मिलित करूं। कंसेप्चुअल क्वेश्चन से आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे और फैक्चुअल क्वेश्चन से रिसेंट के डेटा से आप अपने आप को अपडेट कर पाएंगे। तो इन दोहरे उद्देश्यों के साथ इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन डेटा पर आधारित, फैक्ट पर आधारित ये रहा। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक अर्थात कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। क्या होता है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स? मुद्रास्फीति मापन का एक तरीका है जिसमें मूल्य में वृद्धि उपभोक्ता स्तर पर देखी जाती है, जिसमें वस्तु और सेवाएं दोनों सम्मिलित होते हैं। चार सौ से ज़्यादा के वस्तुओं को और सेवाओं को सम्मिलित किया जाता है। छह वर्ग में इन सारे वस्तुओं को विभाजित किया जाता है, जिसमें खाद्य एवं पेय पदार्थ, फूड एंड बेवरेजेस, देखिए सिक्स कैटेगरी में सारे four hundred plus goods and services को रखा जाता है, जिसमें से फूड एंड बेवरेजेस, खाद्य एवं पेय पदार्थ, इसका भार, वेट सबसे अधिक होता है। एक डब्ल्यू पी आई भी होता है, होलसेल प्राइस इंडेक्स, जो उत्पादन स्तर पर, थोक स्तर पर मूल्य वृद्धि को दर्शाता है। चलिए, ये जो डेटा है ये पूछ रहा है कि दो हज़ार इक्कीस बाईस अप्रैल से दिसंबर की अवधि में ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कितना था, किस स्थिति में है। तो ये जो डेटा हमने लिया है ये इकोनॉमिक सर्वे दो हज़ार इक्कीस बाईस से डेटा लिया है। चलिए इसके आंसर पर जाने से पहले इस इमेज पर नज़र डाल लेते हैं, समझ में आ जाएगा। देखिए सीपीआई हेडलाइन इन्फ्लेशन, 5.2 परसेंटेज 2021-22 की स्थिति में, ठीक है। इसी टाइम पीरियड पर मान लेते हैं अगर डब्ल्यूपीआई पर आधारित क्वेश्चन पूछ ले तो क्या होगा, 12.5 परसेंटेज। सीपीआई है 5.2 परसेंटेज, डब्ल्यूपीआई है 12.5 परसेंटेज। बाकी के ये जो तीन डेटा है ये अगर आप नहीं याद रखेंगे तो भी चल जाएगा, कोई विशेष इंपॉर्टेंस की बात नहीं है इसमें। प्रीलिम्स आधारित, मेंस आधारित है कि नहीं ये दूसरा चर्चा का विषय है। प्रीलिम्स के लिए तो इतना महत्वपूर्ण ये नीचे के तीन डेटा नहीं है। सीपीआई और डब्ल्यूपीआई है तो सीपीआई याद रखिएगा 5.2 परसेंटेज और डब्ल्यूपीआई याद रखिएगा 12.5 परसेंटेज, ठीक है। ये थोड़ा सा मुद्रास्फीति का बढ़ा हुआ स्तर है क्योंकि जो सीपीआई माना गया है कि जो हेल्दी रेंज ऑफ सीपीआई है, मुद्रास्फीति की दर जो हेल्दी लिमिट में चाहिए ये फोर प्लस माइनस टू परसेंटेज पर चाहिए, जिसमें जो आइडियल स्टेज हो मुद्रास्फीति का वो 4% हो और 2 से 6% तक का ये रेंज डिसाइड किया गया है। और अभी हम कहाँ पर हैं, 5.2 परसेंटेज पर हैं, मतलब आइडियल स्टेज से हमारा जो मुद्रास्फीति का दर है ये थोड़ा ऊपर जा रहा है। और ये अभी हमारे अर्थव्यवस्था की मांग भी है क्योंकि हमारे अर्थव्यवस्था में अभी जो हमारी प्राथमिकताओं में है वो ये है कि हम अपने देश की जीडीपी को वापस से पटरी में लाएं, वृद्धि को वापस से पुनः स्थिति दें, प्री कोविड लेवल जो था 2019 का जो दौर था उस स्थिति पर लेकर कम से कम आ जाएं। कोविड के मार्ग से हम अपनी अर्थव्यवस्था को निकालना चाहते हैं। तो इस स्थिति में क्या चाहिए कि बाजार में मांग ज़्यादा हो, मुद्रा आपूर्ति ज़्यादा हो और इस मांग और मुद्रा आपूर्ति के बढ़ने से जीडीपी बढ़ेगी। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू क्या है कि मुद्रा स्फीति भी बढ़ेगा जो कि यहाँ पर बढ़ा हुआ है। तो मुद्रा स्फीति का ये जो दर है 4% से जो ज़्यादा का दर है, ये भले आइडियल स्टेज पर नहीं है लेकिन फिर भी अर्थव्यवस्था की मांग यही है और ये ठीक-ठाक वाला मामला है। तो अब इसका आंसर पहले ये सारी चीज़ों को मिटा दें। इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी 5.2 परसेंटेज। चलिए आगे बढ़ते हैं। 2021-22 अप्रैल दिसंबर की अवधि में मुद्रास्फीति का मुख्य कारक है, मेन फैक्टर ऑफ इन्फ्लेशन कौन है इस अवधि पर, किसकी वजह से ये मुद्रास्फीति 5.2 परसेंटेज की दिख रही है? खाद्य एवं पेय पदार्थ, वस्त्र, कच्चा तेल, ईंधन, आवास। आंसर जाने इससे पहले यहां पर आ जाते हैं। ये इमेज भी इकोनॉमी सर्वे से लिया गया है, ठीक है। Contribution of groups to overall इन्फ्लेशन। ठीक है, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, टोटल छः कैटेगरी है। सबसे अधिक ये जो आप पिंक कलर में देख रहे हैं ये है वर्तमान 2021-22 अप्रैल दिसंबर की कहानी। ये वाला पार्ट, ये जो आप बिल्डिंग देख रहे हैं पिंक कलर वाली, ये है 21-22 की कहानी। अब देखते हैं सबसे ज़्यादा जो शेयर हुआ है वह किसकी वजह से हुआ है, वो सबसे लास्ट बिल्डिंग की वजह से दिख रहा है। तो मुद्रास्फीति सबसे लास्ट बिल्डिंग की वजह से हुई है और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, अन्य, मिसेलेनियस। और इस अन्य की भी अगर बात करें तो इस अन्य में भी टेलीकम्युनिकेशन एंड परिवहन, ट्रांसपोर्ट मुख्य कारक थे। उसके बाद एक फ्यूल एंड लाइट भी आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो देखिए कुल मिलाकर अगर बेस कहें कि इन्फ्लेशन किसकी वजह से हुआ, तो इन्फ्लेशन तो हुआ है ईंधन की वजह से, फ्यूल की वजह से। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में ग्लोबल प्राइसेस जो कच्चे तेल के हैं वो बढ़े हुए हैं। अब इस फ्यूल की प्राइसेस अगर बढ़ेंगे तो उसका सीधा प्रभाव ट्रांसपोर्टेशन में भी बढ़ता हुआ दिखेगा। और इस ट्रांसपोर्टेशन का जो ट्रांसपोर्टेशन जहां पर है वह मिसेलेनियस पर है, अन्य पर है, इसलिए वो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर दिख रहा है। तो आधार क्या है मुद्रास्फीति का? फ्यूल, ईंधन। आंसर इस क्वेश्चन का कच्चा तेल, ईंधन। ठीक है, तो अगर आप लोगों से क्वेश्चन पूछें कि इन्फ्लेशन किसकी वजह से हो रहा है, तो सीधे तौर पर आप कहेंगे कच्चा तेल और ईंधन की वजह से इसमें की, इसकी कीमत बढ़ रही है, इसकी वजह से ये अपने आप में तो एक कैटेगरी में तो है, तो इसकी तो कीमत बढ़ ही रही है, साथ ही साथ ट्रांसपोर्टेशन भी इसकी वजह से महंगा हो रहा है। चलिए अब ये जो क्वेश्चन है ये इम्पैक्ट ऑफ इन्फ्लेशन पर बेस्ड है, अर्थात मुद्रास्फीति के प्रभाव पर, के प्रभाव पर। चलिए क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। किसानों और निवेशकों पर मुद्रास्फीति का सकारात्मक अर्थात पॉजिटिव प्रभाव पड़ता है, पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है। ऋणदाता अर्थात क्रेडिटर्स किराया प्राप्तकर्ता पेंशन भोगियों पर मुद्रा स्फीति का नकारात्मक अर्थात नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, प्रभाव पड़ता है। ये दो स्टेटमेंट है, पूछ रहा है कि इनमें से कौन सत्य है। ये जो सत्य वाला जो साइड है इसे जरूर ध्यान से देखना, क्योंकि यहाँ पर सत्य है हम समझ कर चल रहे होते हैं, लेकिन पूछा होता है सत्य नहीं है। अब इसमें दिक्कत हो जाता है और फिर हम ध्यान नहीं देते हैं, हमारा आंसर गलत हो जाता है। तो कौन सा सत्य है? तो देखिए, अगर हम इस कहानी की बात करें, ये इन्फ्लेशन के इम्पैक्ट की बात करें, तो एक इसका एक्सप्लेनेशन तो हमने लाइव क्रैश कोर्स में देखा था, बट फिर भी यहाँ बता दूं कि यहाँ पर जो मुद्रास्फीति की बात हो रही है वो किस प्रकार की मुद्रास्फीति की बात हो रही है, हेल्दी लिमिट ऑफ इन्फ्लेशन की बात हो रही है, अर्थात एक सीमित दर 2 से 6% तक के मुद्रास्फीति की बात हो रही है। क्योंकि अगर मुद्रास्फीति बहुत ज़्यादा हो, बहुत ज़्यादा हो तो फिर तो किसी के ऊपर भी सकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा, सब पर नकारात्मक प्रभाव ही पड़ेगा। अगर बहुत ज़्यादा हो तो 300-400 परसेंटेज का इन्फ्लेशन चल रहा हो तो, तो फिर तो ये चर्चा का विषय ही नहीं रह गया कि किसको फायदा किसको नुकसान, सभी को नुकसान हो रहा है। फायदा किसको हो रहा है, नुकसान किसको हो रहा है, ये कब बात हम करते हैं, इसकी चर्चा कब होती है, जब इन्फ्लेशन की जो रेट है वो एक लिमिट में होती है, एक सीमित दर पर इन्फ्लेशन की दर चल रही होती है, उस समय हमें ये देखना होता है। ठीक है, तो चलिए समझते हैं। किसानों और निवेशकों पर मुद्रास्फीति का सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। देखिए, हर वह क्षेत्र जिसे पैसे, जो सप्लायर है, जिसे पैसा मिल रहा है, उसे फायदा होने वाला है। क्यों? क्योंकि उसे ज्यादा पैसा मिलेगा। अगर आप किसानों की बात करें, निवेशकों की बात करें, तो इन्होंने क्या किया है, अपना पैसा लगाया है। किसानों ने पैसा लगाया है कृषि उत्पाद के लिए और निवेशकों ने पैसा लगाया है किसी दूसरे उत्पाद के लिए। अब उनको रिटर्न आने का समय आ गया है। अब अगर अपने वो प्रोडक्ट बेचेंगे, किसान या निवेशक कोई भी अगर अपने प्रोडक्ट बेचेंगे, तो जो दस रुपये मिलता, दस रुपये जो प्रोडक्ट की कीमत थी, मुद्रास्फीति की वजह से वो बारह रुपये हो गई है। तो दस रुपये के जगह कितना मिलेगा, बारह रुपये मिलेगा। तो किसानों को और निवेशकों को या हर वह क्षेत्र जो अपनी लागत लगा चुके हैं, अब उनका रिटर्न आने वाला है, तो उन्हें बढ़ी हुई कीमत हासिल होगी। तो इसलिए उन्हें पॉजिटिव इंपैक्ट मिलेगा, सकारात्मक प्रभाव उन पर पड़ेगा। तो पहला जो स्टेटमेंट है वह बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए, ऋणदाता, किराया प्राप्तकर्ता और पेंशन भोगियों पर मुद्रास्फीति का नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। अब आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि हर वह वर्ग जिसे एक सीमित आय होने वाली है, एक फिक्स्ड आय होने वाली है, एक फिक्स्ड स्थायी आय होने वाली है, उसे नुकसान पड़, पड़ता है। कैसे समझते हैं? ऋणदाता के एग्जाम्पल से समझते हैं, क्रैश कोर्स में समझा था बट फिर भी यहां पर भी समझ लेते हैं। मान लेते हैं कि कोई एक व्यक्ति है, व्यक्ति ए, इसने व्यक्ति बी को हजार रुपए उधार दिया, तो ये ए क्या हो गया? ये ए हो गया ऋणदाता, हजार रुपए उधार दे दिया। और किस लिए उधार दिया, मतलब किस शर्त पर उधार दिया कि पांच साल तक तुम मुझे सौ सौ रुपए देते जाना। ऐसे करते करते कितने साल तक? पांच साल तक ब्याज पर, और पांचवें साल पर मूलधन लौटा देना। तो अगर आप यहां पर देखें तो पहले साल जो सौ रुपए इस बी ने ए को दिया था, इसकी वैल्यू काफी अच्छी थी, इसकी परचेजिंग पावर काफी अच्छी थी। मान लेते हैं कि उस समय सौ रुपए में सौ चॉकलेट खरीदा जा सकता था। लेकिन मुद्रास्फीति क्या कहता है? मुद्रास्फीति कहता है कि वस्तुओं की कीमत में वृद्धि होगी और मुद्रा की क्रय शक्ति में गिरावट होगी। तो दूसरे साल में जो सौ रुपए हुआ, जो सौ रुपए उसने लौटाया, इस सौ रुपए की वैल्यू क्या रही, मुद्रास्फीति के प्रभाव से क्या होगा? हो सकता है कि इस सौ रुपए में मात्र अंठानवे चॉकलेट ही खरीदा जा सके। चॉकलेट ना, चॉकलेट नहीं, ठीक है। चलिए, तो आप क्या समझ रहे हैं यहां पर कि अस्थाई आय तो हो रही है, ए को सौ रुपए सौ रुपए हर साल मिल तो रहा है, लेकिन धीरे धीरे उस सौ रुपए का जो मूल्य है वह घटता जाएगा। सौ चॉकलेट, अंठानवे चॉकलेट, नब्बे चॉकलेट, अस्सी चॉकलेट, ऐसे, अर्थात क्रय शक्ति उस मुद्रा की गिरती जाएगी। उसी क्वांटिटी में तो वही है सौ रुपए ही, लेकिन उसकी परचेजिंग पावर गिरते जा रही है। किसकी वजह से? इन्फ्लेशन की वजह से, मुद्रास्फीति के प्रभाव की वजह से। तो ऋणदाता, किराया प्राप्तकर्ता, पेंशन भोगी, ये सारे उसी वर्ग के अंदर आते हैं जिन्हें कुछ स्थायी इनकम होती है, एक क्वांटिटी सेम होती है, तो उन्हें नुकसान होता है। क्यों? क्योंकि धीरे धीरे उसकी वैल्यू कम होते जाती है, उस स्थायी मुद्रा की मात्रा की वैल्यू, परचेजिंग पावर, क्रय क्षमता गिरते जाती है, तो उन्हें नुकसान होता है। ये आप ऋणदाता वाले एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? दोनों कथन सही हैं, तो ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन, सामान्य तौर पर उच्च मुद्रा स्फीति, ध्यान दीजिएगा, उच्च मुद्रा स्फीति अर्थव्यवस्था पर विपरीत प्रभाव डालता है, मतलब नुकसान वाला।
उच्च मुद्रास्फीति नुकसान वाला प्रभाव डालता है, प्रभाव डालती है। निम्नलिखित में से कौन सा विपरीत प्रभाव से प्रभावित नहीं होगा? जरा इस स्टेटमेंट को समझने की कोशिश करिएगा। विपरीत प्रभाव से प्रभावित नहीं होगा अर्थात उसे नुकसान नहीं होगा। विपरीत प्रभाव अर्थात नुकसान, और विपरीत प्रभाव से प्रभावित नहीं होना अर्थात नुकसान नहीं होना। चलिए, ऐसे लोग जिनकी निश्चित आय है, तो भाई इनको तो नुकसान होगा, इन पर तो विपरीत प्रभाव पड़ेगा, तो ये तो वो वर्ग नहीं है जो प्रभावित नहीं होंगे, ये तो बिल्कुल प्रभावित होंगे। वह व्यक्ति जिसने दीर्घ अवधि के लिए निश्चित ब्याज दर पर उधार दिया है, ऋणदाता, तो भाई ये भी तो वही मामला हो गया, निश्चित आय, ये भी निश्चित आय वाला है। वह व्यक्ति जिसने दीर्घ अवधि के लिए निश्चित ब्याज दर पर ऋण लिया है, कर्जदार, हाँ भाई इससे क्या होने वाला है, तुलनात्मक रूप से ऋणदाता से ज्यादा इसे फायदा होगा। जो देनदार है, जो कर्जदार है, वो तुलनात्मक रूप से ऋणदाता से फायदे की स्थिति में रहेगा। ऐसा क्यों, समझते हैं। ये जो आपने देखा पहले क्वेश्चन का एग्जाम्पल, बी ने पहले साल सौ रुपए दिया, मतलब एक अच्छे वैल्यू का मनी अमाउंट दिया, अगले साल भी सौ रुपए दिया। ये बी क्या है, कर्जदार है। पहले साल सौ रुपए दिया, एक अच्छी वैल्यू थी उस सौ रुपए की। दूसरे साल भी सौ रुपए दिया, क्वांटिटी तो वही है लेकिन वैल्यू गिर गया है। तीसरे साल भी क्वांटिटी सौ रुपए देगा लेकिन वैल्यू ज्यादा गिर चुका होगा, अर्थात धीरे धीरे इसे कम क्रय शक्ति वाला सौ रुपए देना पड़ेगा। तो धीरे धीरे इस पर बर्डन जो होगा वह कम होता जाएगा। पहले साल बर्डन काफी अच्छा होगा क्योंकि अच्छी वैल्यू का सौ रुपए दिया, दूसरे साल बर्डन कम आएगा, तीसरे साल कम आएगा, ऐसे ही ये और कम होता जाएगा। तो कर्जदार तुलनात्मक रूप से ऋणदाता से ज्यादा अच्छी स्थिति पर रहेगा और तुलनात्मक रूप से फायदे की स्थिति में होगा। तो इस क्वेश्चन का जो उत्तर है वह है ऑप्शन सी, वह व्यक्ति जिसने दीर्घ अवधि के लिए निश्चित ब्याज दर पर ऋण लिया है, कर्जदार। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक मिनट, फोर का सी, ठीक, चलिए। सरकार अवस्फीति डिफ्लेशन की स्थिति में मांग को बढ़ाने के लिए, मांग को बढ़ाने के लिए और अर्थव्यवस्था के सहायता हेतु सामान्यतः निम्नलिखित में कौन से नीतिगत कदम उठाए गए? इन्फ्लेशन का उल्टा होता है डिफ्लेशन।
अर्थात वस्तुओं की कीमत में गिरावट हो रही है। और ये गिरावट क्यों हो रही होगी? क्योंकि लोग वस्तु खरीद नहीं रहे हैं, अर्थात मांग कम है, डिमांड कम होगा, प्रोडक्ट कोई खरीदेगा नहीं, बाजार में प्रोडक्ट रखा हुआ है तो उसकी कीमत धीरे-धीरे कम होते रहेगी। और अगर ये जो प्राइस गिर रहा है क्योंकि मांग कम है, तो इसे ही आप समझ सकते हैं कि प्रोडक्शन या उत्पादन भी कम हो रहा होगा और देश की जीडीपी भी दिक्कत में जाएगी, क्योंकि मांग नहीं तो जो प्रोडक्ट ऑलरेडी उत्पादित हो चुके हैं उनकी कीमत तो गिर रही है, लेकिन नए उत्पादों का प्रोडक्शन भी रुक जाएगा और देश की जीडीपी भी क्या होगी, नीचे की ओर जाएगी। जीडीपी नीचे, प्रोडक्शन कम, लोगों के रोजगार समाप्त, गरीबी, बेरोजगारी। तो इस डिफ्लेशन की स्थिति से एक शॉर्ट में ऐसा लिख सकते हैं हम कि डिफ्लेशन अगर ज्यादा होगा तो उससे देश की जीडीपी गिरने लगेगी। ठीक है, अब डिफ्लेशन की स्थिति से ऊपर उठना है, अर्थात दूसरे शब्दों में कि ये जो जीडीपी है इस जीडीपी को वापस से ऊपर की ओर ले जाना है। तो क्या करना होगा? मांग बाजार में बढ़ाना होगा। मांग बढ़ेगा तो वस्तुओं की कीमत बढ़ेगी, मांग बढ़ेगा तो उत्पादन बढ़ेगा और देश की जीडीपी बढ़ने लगेगी। अर्थात डिफ्लेशन से लड़ने के लिए मांग को बढ़ाना होगा। क्लियर है? चलिए, तो इसके लिए मांग बढ़ाने के लिए क्या किया जा सकता है? अगर सरकार खर्चे ज्यादा करके लोगों के जेब में पैसे डाल दे, सरकार अपने खर्चे ज्यादा करे अर्थात ज्यादा सैलरी दे दे, सब्सिडी वगैरह से ज्यादा पैसे उपलब्ध करवाए, किसी योजना के तहत अगर लोगों के जेब में पैसे डाल दें तो लोगों के पास अगर पैसे आएंगे जेब में तो बाजार में वो खरीदने जाएंगे तो डिमांड बढ़ेगा। तो अगर सरकार व्यय बढ़ाएगी तो सरकार के व्यय बढ़ने से क्या होगा? घाटा बढ़ेगा, राजकोषीय घाटा बढ़ेगा। ठीक, सरकार के ये भी वर्तमान में भी यही चल रहा है। अभी बजट उठाकर देख लो, देश की जो फिस्कल डेफिसिट है काफी बढ़ी हुई है। क्यों बढ़ी हुई है? सरकार को खर्च ज्यादा करना पड़ रहा है क्योंकि लोगों के पास में पैसे कम है, प्राइवेट कंजप्शन, निजी उपभोग कम है। सरकार ने जिम्मेदारी उठाया है कि हम अपने खर्चों से देश की जीडीपी को ऊपर बढ़ाएंगे। ठीक है, तो राजकोषीय घाटा बढ़ेगा। तो पहला स्टेटमेंट क्या कहता है? राजकोषीय वृद्धि के प्रयासों को बढ़ावा देना पड़ेगा। भाई ये स्टेटमेंट गलत है। राजकोषीय घाटा की स्थिति को बढ़ावा देना पड़ेगा व्यय को बढ़ाकर। उम्मीद है समझ गए होंगे। राजकोषीय वृद्धि के प्रयासों को बढ़ावा देना नहीं होगा, राजकोषीय घाटा के प्रयासों को बढ़ावा देना होगा। तो पहला स्टेटमेंट तो नहीं होगा, काट दो पहला स्टेटमेंट। एलिमिनेशन मेथड हम यहां पर करते हैं। ठीक है, तो वन हटा दो, सी भी हट गया, ए भी हट गया, बाकी के स्टेटमेंट पर जाने की जरूरत नहीं। सही उत्तर यहीं पर मिल गया, सिर्फ एक स्टेटमेंट को पकड़कर। सिर्फ पहला स्टेटमेंट हम पहचान गए तो हमारा आंसर आ गया। तो ये जो निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और ऐसे पांच छह कथन दे दिए जाएं तो आप इसे घबराइए मत। हाँ, ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने में सावधानी बिल्कुल बरतनी चाहिए, कंसेप्ट अच्छा क्लियर होना चाहिए, बेस अच्छा मजबूत होना चाहिए। लेकिन अगर बहुत सारे स्टेटमेंट दिए गए हैं, मतलब कि बहुत सारी जानकारी दी गई है और बहुत सारी जानकारी की सहायता से आप सही उत्तर तक पहुंच सकते हैं। ठीक है, बल्कि लोग ऐसा सोचते हैं कि इस तरह का क्वेश्चन टफ होता है, मैं कहता हूं इस तरह क्वेश्चन इजी होता है, जहां पर बहुत सारे वाक्य, बहुत सारे स्टेटमेंट लिखे होते हैं, मतलब बहुत सारी जानकारी दी जा रही है आपको, बहुत सारे शब्दों की सहायता से बहुत सारी जानकारी आप तक मिल रही है, उस जानकारी का इस्तेमाल करके सही ऑप्शन चुनना है आपको। और सिंगल स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन जो होता है उसमें क्या होता है, अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता तो आप उसमें कोई तिकड़मबाजी नहीं कर सकते, उसमें कोई भी आप दिमाग नहीं लगा सकते। या तो पता है तो टिक करिए, नहीं पता है तो फिर जय श्री राम। यहां पर क्या होगा, नहीं भी पता है तो कुछ कुछ तरीके हथकंडे अपनाकर सही उत्तर तक पहुंच सकते हैं। पजल की तरह हम इसे देख सकते हैं, पहेलियां की तरह देख सकते हैं। ठीक है, चलिए, लेकिन बाकी के स्टेटमेंट भी डिस्कस कर देते हैं। सरकारी व्यय को बढ़ाना, हाँ तो ये तो हमने बात किया अभी, सरकार को व्यय बढ़ाने पड़ेंगे तो बिल्कुल ये कदम उठाएगी। प्रत्यक्ष करों में कटौती के साथ ब्याज दरों को घटाना, ये स्टेटमेंट थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, जगह थोड़ा सा कम है, चलिए कर लेते हैं, जो भी जगह है मेरे आजू बाजू लिख रहा होगा कहीं पे। अगर सरकार टैक्स कम ले, मतलब मुझे कम पैसे सरकार को देने होंगे, direct tax income tax example ले लेते हैं, कम पैसे सरकार को देने होंगे, इससे होगा क्या, मेरे जेब में पैसे ज्यादा रह जाएंगे, और अगर मेरे देश मेरे जेब में पैसे ज्यादा रह गए तो मैं बाजार जाऊंगा सामान खरीदने, तो मैं डिमांड को बढ़ाऊंगा, और अगर डिमांड बढ़ा तो अभी हमने क्या समझा था कि डिमांड मांग बढ़ने से देश की जीडीपी बढ़ सकती है, डिफ्लेशन की स्थिति से लड़ा जा सकता है। पहला, ब्याज दरों को घटाना, इसी तीसरे पर है ब्याज दरों को घटाना। मिटाई दें क्या, सब मिटा देते हैं काम।
चलिए, ब्याज दरों को घटाना। तो अगर एसबीआई है फॉर एग्जांपल, ये 10% ब्याज पर उधार दे रही है फॉर एग्जांपल, तो ये थोड़ा बहुत ज़्यादा ब्याज है, आप उधार लेने नहीं जाएंगे। मान लेते हैं कि आरबीआई के साथ सरकार ने मिलकर कहा कि सुनो एसबीआई, तुम अब 10% का ब्याज मत देना, तुम एक काम करो, तुम 5% के ब्याज पर उधार आगे बढ़ाओ। तो आप उधार लेने जाएंगे क्योंकि मात्र आपको 5% ब्याज के तौर पर चुकाना है, पहले तो 10% चुकाना पड़ रहा था, अर्थात कम ब्याज पर आपको उधार मिल जाएगा, सस्ते में उधार मिल जाएगा, तो आप पैसे लेने जाएंगे। तो आप जब उधार में पैसे लेंगे, आप कार लोन लिए, फॉर एग्जांपल कार लोन लिए, आपने कार लोन ले लिया, 5% पर मिल रहा है, तो आप क्या करेंगे उस कार लोन से? ऑब्वियसली कार ही खरीदेंगे, पार्टी तो नहीं करेंगे ना, कार ही खरीदेंगे। तो अगर आप कार खरीदें, इसका मतलब आपने क्या किया, आपने बाजार में डिमांड को बढ़ा दिया। अब इस बढ़े हुए डिमांड की वजह से प्रोडक्शन तो बढ़ेगा, साथ ही साथ इस बढ़े हुए डिमांड की वजह से देश में निवेश या इन्वेस्टमेंट भी बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा? निवेश। क्यों? जो लोग कार उत्पादन करते हैं वो देखेंगे अरे लोग कार खरीदने आ रहे हैं, तो चलो जल्दी जल्दी इन्वेस्टमेंट करके और कार बना दो और इस बाजार में फैले हुए मांग का अधिकतम लाभ अर्जित कर लो। तो निवेश क्या हो जाएगा? निवेश भी बढ़ेगा। तो निवेश कैसे होगा? निवेश के लिए भी व्यक्ति कहाँ जाएगा? निवेश के लिए भी बैंक के पास जाएगा, भाई उधार दो मुझे इन्वेस्टमेंट करना है। तो बैंक के पास जब जाएंगे तो बैंक महंगे ब्याज दर पर उधार दे रहे हैं कि सस्ते पर? सस्ते पर ब्याज दर क्योंकि घटाया गया है। तो कंज्यूमर भी पैसे लेकर देश की जीडीपी पर रोल प्ले करेगा, इन्वेस्टर भी उधार लेकर इन्वेस्टमेंट करके देश की जीडीपी पर, जीडीपी को बढ़ाने पर अपनी भूमिका तय करेगा। इन दोनों ही केसेस पर देश की जीडीपी बढ़ेगी, बाजार में मांग बढ़ेगी और डिफ्लेशन की स्थिति से लड़ा जा सकता है। वेतन बढ़ाना, तो ये तो हमने कर दिया कि सरकार खर्च करेगी, लोगों के जेब में पैसे डालेगी तो बाजार में डिमांड बढ़ेगा। ठीक है, आंसर तो डिस्कस हो गया था पहले। चलिए अगला क्वेश्चन, किसी अर्थव्यवस्था में ऐसी स्थिति जब मुद्रास्फीति और बेरोजगारी दोनों उच्च स्तर पर हो उसे कहा जाता है। ठीक है, ये कौन सा मुद्रास्फीति की बात हो रही है? जब मुद्रास्फीति काफी हाई रेट पर चल रही हो, जो इसकी दर हो वो काफी ज्यादा हो, तो ऐसी स्थिति को स्टैगफ्लेशन कहा जाता है।
स्टैगफ्लेशन, जो कि किससे आया हुआ है? स्टैग्नेंट और इन्फ्लेशन। ठीक है, जैसे विराट और अनुष्का हो गया विरुष्का, विकी और कैटरीना हो गया विकट, वैसे ही स्टैग्नेंट और इन्फ्लेशन हो गए स्टैगफ्लेशन। ठीक है, स्टैग्नेंट का अर्थ क्या? स्थगित होना, रुक जाना, अर्थात प्रोडक्शन नहीं हो रहा है लेकिन इन्फ्लेशन बना हुआ है। ऐसी स्थिति को स्टैगफ्लेशन कहते हैं। क्लियर है? बाकी तो स्क्यूफ्लेशन अर्थात किसी छोटे क्षेत्र को छोटे आ, किसी कम क्षेत्र पर ही मुद्रास्फीति बहुत तेजी से बढ़ता जाना। बेलगाम अर्थात इसे आप लगाम नहीं लगा सकते, इसे ही आप हाइपर इन्फ्लेशन भी कह सकते हैं। हिंदी में इसे आप अतिस्फीति भी कह सकते हैं। गैलोपिंग अर्थात कूदती हुई मुद्रास्फीति, जब ये 20 से 30 परसेंट की दर पर बढ़ते जाए। चलिए, तो स्टैगफ्लेशन इस क्वेश्चन का आंसर है। आगे बढ़ते हैं। फिलिप्स वक्र के संदर्भ में, किसके संदर्भ में? फिलिप्स वक्र। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अमेरिका के अर्थशास्त्री ए डब्ल्यू फिलिप्स द्वारा फिलिप्स वक्र की संकल्पना प्रतिपादित की गई है। ठीक है, देखते हैं आगे किए हैं कि नहीं किए हैं। फिलिप्स वक्र मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के मध्य संबंध को व्यक्त करता है। फिलिप्स वक्र के अनुसार मुद्रास्फीति की दर और बेरोजगारी की दर के बीच में व्युत्क्रमानुपाती इनवर्सली प्रोपोर्शनल का संबंध है। चलिए, है कि नहीं ये देखते हैं सीधा फिलिप्स कर्व पर ही। यह है फिलिप्स कर्व, ठीक है। फिलिप्स कर्व की क्या कहानी है तो समझते हैं। मान लेते हैं कि ये इन्फ्लेशन है पॉइंट ए पर, तो बेरोजगारी कहाँ पर है? पॉइंट ए वन पर। अब इन्फ्लेशन को बढ़ा दो और पॉइंट बी पर इन्फ्लेशन को ले आओ, तो मुद्रा इस ये बेरोजगारी कहाँ पर आ जाएगा? पॉइंट बी वन पर। अर्थात इन्फ्लेशन को बढ़ाए तो बेरोजगारी घटी, अर्थात मुद्रास्फीति को जब आप बढ़ाओगे तो बेरोजगारी क्या होगी, कम होगी। तो ऐसे संबंध को इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का संबंध कहते हैं, ठीक है, व्युत्क्रमानुपाती संबंध कहा जाता है। तो ये तो तय बात है, कोई दिक्कत की बात नहीं। दूसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा था, इन्फ्लेशन और बेरोजगारी के बीच के संबंध को व्यक्त करता है, बिल्कुल वो भी सही है। एक और स्टेटमेंट था, अमेरिका की अर्थ, ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, अमेरिका के अर्थशास्त्री नहीं है वो, न्यूजीलैंड के हैं। तो वन को हटा दो, ये हट गया, केवल दो, केवल दो और तीन, option C is the right answer of this question. चलिए आगे बढ़ते हैं। ये एक फैक्ट आधारित क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन पीएससी में पहले भी पूछा जा चुका है। अक्टूबर 2021 में मौद्रिक नीति समिति द्वारा नीतिगत दरों को सुमेलित करें। एक तरफ वो तरीके हैं जिससे मुद्रास्फीति को नियंत्रित किया जाता है और उन तरीकों को दर से दर्शाया जाता है, दूसरे कॉलम पर वो दर है। अक्टूबर अर्थात ये फोर्थ मॉनेटरी पॉलिसी की बात हो रही है, ठीक है। तो ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चौथी मौद्रिक नीति, सॉरी, चौथी पॉलिसी जो कि मौद्रिक नीति समिति द्वारा लाई गई उसके नीतिगत दरों को सुमेलित करें, ठीक है। तो सिंपल सा ये रेपो दर अभी कितना है और ये अक्टूबर 2021 की स्थिति में यही था और अभी वर्तमान में भी यही है, तब से अभी तक इसे बदला नहीं गया है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा कि पता चला अक्टूबर पूछ लिया, अब फरवरी में बैठे बोले अरे अब क्या करें हम तो, ये तो अक्टूबर का दिया हुआ है, हम तो फरवरी का पढ़ के ही नहीं आए, तो छोड़ दिए। नहीं, रेपो दर चार परसेंट है, रिवर्स रेपो दर रेपो दर से कम होगा जो कि है three point three five percentage. Bank दर रेपो दर से 0.25 अर्थात 25 बेसिस पॉइंट, 25 बेसिस पॉइंट अर्थात 0.25 परसेंटेज ज़्यादा है और सी आर आर है 4%। एक और होता है उसे भी यहाँ पर लिख लेते हैं एस एल आर, यह कितना है अभी 18 परसेंटेज, ठीक है। तो रेपो दर चार percent, reverse repo rate three point three five percentage, bank दर फोर पॉइंट टू फाइव परसेंटेज और सी आर आर चार प्रतिशत। तो सही उत्तर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ए का वन, बी का टू, सी का थ्री, डी का फोर, अर्थात ऑप्शन डी।
ठीक है, रट लेना इसे, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। अब ये थोड़ा सा इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात। शीर्ष निर्यातक देशों का अवरोही क्रम, अर्थात जो सबसे बड़ा निर्यातक देश है हमारे लिए, जहां हम अपने प्रोडक्ट बेचते हैं, उसे सबसे पहले होना है और बाद में ऐसे कम करते वाला देखना है। ठीक है, चलिए तो उत्तर देखें। इससे पहले ये इमेज देखिए, ये रेड कलर में यूएसए 18.4 परसेंटेज, फिर ये पर्पल कलर में यूएई, फिर ये ब्लू कलर में, सॉरी ये ब्लू कलर में चाइना, फिर ब्राउन कलर में बांग्लादेश। ये है भाई सीक्वेंस। तो शुरू का चार पांच कम से कम याद रखना, बाकी का याद, बाकी याद नहीं रखोगे तो भी चलेगा, शुरू का पांच याद रखना है। ठीक है, चलिए तो क्या क्या है इसमें। सबसे पहले यूएसए, यूएई, चाइना, बांग्लादेश और फिर हांगकांग। ये सीक्वेंस याद रखना। ये इकोनॉमिक सर्वे से ही लिया गया है। ठीक है, ये देखिए 2021-22 अप्रैल नवंबर तक की स्थिति में। चलिए अब ऐसा निर्यात का पढ़ लिए तो ऐसा आयात वाला भी देख लेते हैं। आयातक, जिस वो देश जिससे सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट हम इंपोर्ट करते हैं उसे सबसे पहले रखना है, फिर ऐसे ही कम वाले को चुनते जाना है, ऐसा सीक्वेंस बनाना है। ठीक है, चलिए सबसे ज़्यादा हम इंपोर्ट करते हैं हमारे पड़ोसी चीन से, सबसे ज़्यादा इंपोर्ट, फिर यूएई से, फिर यूएसए से, फिर सऊदी अरब से और फिर इराक से। इतना याद होना है। चाइना, यूएई, यूएसए, सऊदी अरब और इराक। सही आंसर इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? चाइना, सऊदी अरब, यूएई। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये आया इसी भुगतान के संतुलन वाले एरिया से, भुगतान का संतुलन। निम्नलिखित में से कौन से पूंजीगत लेखा की रचना करते हैं? जब हम भुगतान का संतुलन देखते हैं तो इसके दो प्रकार के खाते बनते हैं, एक चालू और दूसरा पूंजीगत। ठीक है, फिर इसके भी अलग कंपोनेंट हैं, दृश्य अदृश्य, और इसके भी तीन कंपोनेंट हैं, ए बी सी। तो कौन कौन सा है? तो पहला तो ऋण है, फिर बैंक में जो पूंजी आती है वो है, और तीसरा जो है वो निवेश है, और निवेश के अंदर भी एफडीआई और एफआईआई ये दोनों है।
ठीक है, चलिए तो हमसे ये वाला पूंजीगत लेखा की रचना करते हैं पूछा गया है। तो विदेशी ऋण हाँ शामिल है, निवेश प्रत्यक्ष विदेशी निवेश हाँ ये भी शामिल है, पोर्टफोलियो निवेश तो ये जो एफ आई आई है ये पोर्टफोलियो निवेश आप इसे कह सकते हैं, तो ये भी है। निजी प्रेषित धन ये नहीं होगा, ये चालू खाता के अदृश्य वाले कंपोनेंट का हिस्सा है, तो ये जो है पूंजीगत खाते की रचना नहीं करेगा। थ्री को हटा दो, एलिमिनेट करो, डी सी और ए हट गया, जो बच गया वो सही आंसर है, ऑप्शन बी। चलिए अब ये निवेश पर आधारित क्वेश्चन, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एफडीआई तथा संस्थागत विदेशी निवेश अर्थात फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट दोनों ही किसी देश में निवेश से संबंध रखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन दोनों के बीच एक महत्वपूर्ण भिन्नता को भिन्नता को सबसे अच्छे ढंग से व्यक्त करता है? ठीक है, भिन्नता की बात हो रही है, चलिए समझते हैं। एफआईआई बेहतर प्रबंधन कुशलताएं तथा प्रौद्योगिकी अंतरण को लाने में सहायक है, जबकि एफडीआई केवल पूंजी लेकर आता है। ये उल्टा है, ये उल्टा है एक्चुअल, मतलब ये गलत है। सही क्या होता कि एफडीआई बेहतर प्रबंधन कुशलताओं को लेकर आता है और एफआईआई केवल पूंजी को लेकर आता है। इसका क्या मतलब हुआ? देखिए, जब एफडीआई की हम बात करते हैं तो ऐसा निवेश जो प्रत्यक्ष तौर से भारत की भूमि में आकर अपने आउटलेट बनाएंगे, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे और काम करेंगे, लाभ अर्जित करेंगे, अपने देश लेकर चले जाएंगे, जैसे कि मैकडी, मैकडोनल्ड्स, ठीक है, डोमिनोज, ये सारे प्रत्यक्ष विदेशी निवेश हैं कि ये आए, अपना दुकान यहाँ पर खोले, यहाँ के लोगों को नौकरियां दिए, हमें रोजगार मिला और वो अपने पिज्जास को बेच रहे हैं। ठीक है, तो क्या करेंगे अब वो अगर डायरेक्टली यहाँ पर इन्वॉल्व हैं तो जाहिर सी बात है कि वो निवेश क्यों किए हैं, क्योंकि उनको लाभ अर्जित करना है। तो लाभ अर्जित करने के लिए वो क्या करेंगे कि अपने देश की जो अच्छी टेक्नोलॉजी है, मैनेजमेंट स्किल्स हैं, उसको भी लेकर यहाँ पर आएंगे, क्योंकि भाई लंबा काम करना है। ऐसा तो है नहीं कि छः महीने के लिए दुकान खोलें, इतना बड़ा बिल्डिंग लिए, लंबा चलेगा ना मामला, थोड़ा सा दस पंद्रह साल ऐसे चलेगा। तो इस टाइम पर क्या करेंगे कि भाई उन्हें लंबे समय तक रहना है तो अपने देश के अच्छे टेक्नोलॉजी को लेकर आएंगे, मैनेजमेंट स्किल को लेकर आएंगे। तो एफडीआई का ये फायदा होता है। एफआईआई क्या है कि ऐसा इंस्टी-, ऐसा निवेश, ऐसा इन्वेस्टमेंट जो प्रत्यक्ष तौर पर नहीं आ रहा है, यहाँ के किसी संस्था में निवेश कर रहे हैं अप्रत्यक्ष तरीके से। जैसे मान लेते हैं रिलायंस कंपनी का शेयर है, इसके शेयर को किसी विदेशी व्यक्ति ने खरीदा, तो शेयर खरीदा अर्थात अपने पैसे को लगाया, लेकिन कहाँ लगाया, डायरेक्टली आया क्या? नहीं, रिलायंस कंपनी पर लगाया। अर्थात ऑलरेडी कोई इंस्टीट्यूशन है, ऑलरेडी कोई इंस्टीट्यूट है, कोई निगम है, कॉर्पोरेट है, उस पर यह इन्वेस्टमेंट हो रहा है, इनडायरेक्टली तरीके से आ रहा है। तो जैसे कि अभी फायदा अच्छा मिल रहा है तो शेयर खरीद लेंगे, और अगर फायदा नहीं दिखेगा तो शेयर को बेच के अपना पैसा वापस ले जाएंगे। तो क्या करेंगे, केवल पूंजी लेकर आता है ये, अपना मैनेजमेंट स्किल वगैरह उसमें थोड़ा ही ना देंगे। क्लियर है, केवल पूंजी लेकर आएंगे, लगाएंगे, फायदा होते तक रुकेंगे, फिर उसके बाद लेकर चले जाएंगे। तो ये स्टेटमेंट गलत है, लेकिन अगर ये दोनों एक दूसरे के विपरीत होता ये स्टेटमेंट तो सही हो जाता। एफआईआई व्यापक स्तर पर पूंजी उपलब्ध बढ़ाने में सहायक है, जबकि एफडीआई का लक्ष्य केवल विशिष्ट क्षेत्रों तक ही सीमित होता है। ठीक, व्यापक स्तर पर पूंजी उपलब्ध कराता है। व्यापक स्तर मतलब बहुत सारे सेक्टर पर पैसा एफआई, जाहिर सी बात है जिसका मन आया उसी का शेयर खरीद रहे हैं, नुकसान दिखेगा ले जाएंगे, मतलब बहुत सारे सेक्टर पर ये अपना पैसा लगाएंगे, अर्थात पूंजी आएगा। लेकिन एफडीआईआई किसी लिमिटेड एरिया पर ही आएगा ना, सिर्फ उसी क्षेत्र पर ये निवेश करने आएंगे जिस क्षेत्र पर लाभ दिखेगा। हर जगह पैसा नहीं डाल देंगे, वहीं आएंगे ना, क्योंकि लंबा रहना है। तो लंबा रहना है तो वो सेक्टर खोजेंगे कि जहां पर भाई फायदा होगा उसी सेक्टर पर काम करेंगे, तो ये सीमित होता है। तो ये सबसे उपयुक्त अंतर को दर्शाएंगे। एफडीआई केवल द्वितीयक बाजार में चली थी, जबकि एफआईआई का लक्ष्य ये तो ठीक, फालतू बात। एफडीआई की तुलना में एफआई अधिक स्थायी माना जाता है, ये उल्टा है भाई, एफडीआई अधिक स्थिर होता है, एफआईआई कम होता है, तो भी गलत। तो सही उत्तर इस क्वेश्चन का वह है ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में सबसे अधिक एफडीआई आकर्षित करने वाला क्षेत्र है computer hardware and software. Update कर लीजिए, यही है। सबसे ज़्यादा एफडीआई किस क्षेत्र पर आता है? कंप्यूटर हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर पर। चलिए, भारत में सबसे ज़्यादा एफडीआई किस देश से आता है? अपडेट कर लें, सिंगापुर। रिसेंट में सिंगापुर है, ठीक है। कभी सिंगापुर होता है, कभी मॉरिशस होता है, कभी सिंगापुर कभी मॉरिशस। अभी सिंगापुर ने बाजी मारी है।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन बेरोजगारी दर को परिभाषित करता है? लोगों की संख्या जो काम नहीं करती किंतु काम की इच्छा है, ये बेरोजगारी दर नहीं, ये बेरोजगारी को परिभाषित कर रहा है। बेरोजगारी को या बेरोजगार व्यक्ति को कैसे आप परिभाषित करेंगे? तो वह व्यक्ति जो कैपेबल हो, सक्षम हो, कार्य करने की इच्छा भी रखता हो, लेकिन उसे कार्य नहीं मिल रहा है, ऐसे व्यक्ति को बेरोजगार कहेंगे। ठीक है। कई ऐसे छात्र हैं जो कहते हैं कि सर हम तैयारी कर रहे हैं और हम बेरोजगार नहीं हो। भाई बेरोजगार आप कार्य करने की इच्छा नहीं रख रहे हैं, अभी आप तैयारी करने की इच्छा रख रहे हैं। तो जब आपकी क्षमता हो और आप कार्य करने की इच्छा रखते हो और आपकी क्षमता अनुसार आपको कार्य ना मिले तो आप बेरोजगार कहलाएंगे। अभी आप बेरोजगार नहीं हैं, अभी आप तैयारी में लगे हुए हैं। डेफिनेशन के हिसाब से, आपकी जेब की स्थिति के आधार पर नहीं, डेफिनेशन के आधार पर। ठीक है, तो थोड़ा सा मोटिवेटेड रहा करो। क्यों हमेशा ऐसे उदासीन कि मैं बेरोजगार हूँ, मेरा कुछ नहीं हो रहा है? तो मोटिवेटेड रहो। कोई आपको अगली बार से कोई आपको कहे कि अरे तुम बेरोजगार आदमी हो, तो कहना मैं बेरोजगार की परिभाषा में आता ही नहीं हूँ, मैं तैयारी कर रहा हूँ, और बेरोजगारी की परिभाषा बता देना। ठीक है, पीएससी की तैयारी करने से कुछ हो ना हो, ये तो ज़रूर होता है कि हमारे पास हर चीज़ में बोलने के लिए कुछ ना कुछ कंटेंट ज़रूर हो जाता है। लोगों की संख्या जो काम करती है लेकिन वेतन पर नहीं है, भाई ये नहीं। लोगों की संख्या जो न्यूनतम वेतन पर मजदूरी करती है, ये बेरोजगारी दर को थोड़ी समझाया गया है। दर मतलब किसी के डिवाइडेड कुछ होना वाला है। चलिए, लोगों की संख्या जो काम करने के इच्छुक हैं किंतु काम नहीं करते हैं, बेरोजगार हो गए। मैं इच्छुक लोगों की कुल जनसंख्या जो काम करते हैं को भाग देकर प्राप्त किया जाता है। तो सबसे उपयुक्त तो यही दिख रहा है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ये अधूरा सा लग रहा है। ठीक है, बट एक चीज़ और सीख लें, जब आप एमसीक्यू सॉल्व करें तो आपको एक्चुअल में ना स्टूडेंट ये सोचकर चलते हैं कि चार ऑप्शन है उसमें से सही वाला चुनना है। एक्चुअल में क्या सोचकर बैठना चाहिए, चार ऑप्शन है और जो सबसे उपयुक्त उत्तर को दर्शा रहा है, जो सबसे समीप है, उसे चुनना है। अभी इस कैटेगरी में होगा क्या कि जो तो सही है वो तो आप टिक कर लें, लेकिन कई बार ऐसा भी हो सकता है कि क्वेश्चन का आंसर चारों ऑप्शन में ना हो, तो आपको क्या ध्यान में रखना है कि वो वाला ऑप्शन चुनना है जो सबसे करीब है, सबसे उपयुक्त है तुलनात्मक रूप से। तो अभी सबसे उपयुक्त तो यही ऑप्शन डी है और इसका उत्तर भी यही है, 15 का डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्ष के अधिकांश हिस्से में बेरोजगार रहने वाला व्यक्ति, वाले व्यक्तियों की संख्या को कहा जाता है यूजुअल स्टेटस अनएम्प्लॉयमेंट। साल की बात होगी तो सामान्य स्थिति बेरोजगारी। सोलह का ए। चलिए, अदृश्य अल्प रोजगार की स्थिति में व्यक्तियों को काम करने के सामान्य घंटों से कम काम मिलता है। चलिए समझते हैं। दृश्य अल्प रोजगार की स्थिति में व्यक्तियों को उनकी योग्यता के अनुसार कम, बहुत निम्न स्तर का कार्य मिलता है। ये दोनों स्टेटमेंट को अगर आप रिवर्स कर दें तो सही हो जाएगा। अर्थात जो पहला स्टेटमेंट है कि स्थिति में व्यक्तियों को काम करने के सामान्य घंटों से कम काम मिलता है, ये दृश्य अल्प रोजगार की कहानी है, जिसे आप देख रहे हैं कि हाँ रोजगार में व्यक्ति है, दिख रहा है रोजगार में, लेकिन अल्प रोजगार क्यों है? क्योंकि कम काम करने के घंटे उसे मिल रहे हैं। वो आठ नौ घंटा काम कर सकता है, बोले नहीं तुम दो घंटा करो और जाओ यहां से। अदृश्य अल्प रोजगार में क्या होगा? अदृश्य अर्थात भाई उसको काम मिल ही नहीं रहा है, योग्यता के अनुसार उन्हें मतलब काम मिला है लेकिन निम्न स्तर का कार्य मिला है। पहले वाले में देखिए फिर से एक बार, दृश्य अल्प रोजगार में क्या होगा? काम करने के सामान्य घंटों से कम काम मिलता है। और अदृश्य अल्प रोजगार में क्या होगा? उनकी योग्यता के अनुसार बहुत निम्न स्तर का कार्य मिलता है। दोनों ही रोजगार हैं और दोनों की अपनी विशेषता है। ठीक है, पढ़ते पढ़ते मैं खुद एक कंफ्यूज हो गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्रह का जो आंसर है वो है ना तो एक और ना ही दो, दोनों ही कथन गलत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चक्रीय बेरोजगारी के संदर्भ में, चक्रीय बेरोजगारी अर्थात साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट, जब कोविड नहीं आया था अर्थात 2019 का टाइम था, तब भी हमारी जीडीपी 4% के आसपास चल रही थी, अर्थात जीडीपी की स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। तो लोग ये कह रहे थे कि हमारी जो जीडीपी की गिरावट हुई है ये एक्चुअल में साइक्लिकल या बिजनेस साइकिल के कारण हुआ है। इसका क्या मतलब है? इकोनॉमिक थ्योरी में ये कहा जाता है कि एक ऐसा टाइम होगा जब इकोनॉमी बूम कर रही होगी, अर्थात प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो रहा होगा। क्लियर है? फिर क्या हो जाएगा, इस स्थिति में थोड़ी सी दिक्कत आएगी, अर्थात रिसेशन होगा और प्रोडक्शन थोड़ा सा और गिरने लगेगा। अगर प्रोडक्शन बहुत गिरा तो क्या होगा, डिप्रेशन होगा, प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा गिरेगा। तो इससे निकलने के लिए सरकार योजनाएं चलाएंगी, रिकवरी प्रोसेस चलेगा, तो क्या होगा, रिकवरी होगा, अर्थात फिर से प्रोडक्शन बढ़ाने का प्रयास किया जाएगा। और जब प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो फिर से बूम का स्टेज आ जाएगा। तो ये एक प्रकार से ऐसे साइकिल बनाएगा, पहले ये ये ये, फिर ऐसे। तो इकोनॉमी में ऐसा थ्योरी में कहा जाता है कि एक टाइम आएगा जब प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा, अर्थात हर लोगों के पास रोजगार है क्योंकि लोग प्रोडक्शन में इन्वॉल्व हैं, लेकिन धीरे धीरे क्या होगा इस साइकिल में जैसे जैसे प्रोडक्शन गिरता जाएगा वैसे वैसे लोग बेरोजगार होते जाएंगे। ये साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट है। बिजनेस, ये जो आपने समझा, ये जो आपने समझा इसे बिजनेस साइकिल कहा जाता है। और इस बिजनेस साइकिल की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट जो आएगा उसे साइक्लिकल अनएम्प्लॉयमेंट कहा जाता है। तो ये जो 2000 प्री कोविड एरा पर क्या हो रहा था, अर्थशास्त्री मानते हैं, ऐसा कई लोग कहते हैं, न्यूज़पेपर में छपा भी, बाकी दोनों प्रकार के मत हैं। ये कहते हैं कि भाई ये जो हमारी जीडीपी ग्रोथ डाउन हो रही है वो एक्चुअल में बिजनेस साइकिल की वजह से है, और जो बेरोजगारी बढ़ रही है वो एक्चुअल में साइक्लिकल बेरोजगारी है, चक्रीय बेरोजगारी। ठीक है, चलिए समझते हैं। चक्रीय बेरोजगारी मुख्यतः अर्थव्यवस्था में चक्रीय उतार चढ़ावों एवं व्यापार चक्र से संबंधित होता है। बिल्कुल सही बात। चक्रीय बेरोजगारी सामान्यतः स्थायी प्रकृति की होती है। भाई परमानेंट यहां पर कुछ दिखा क्या? नहीं। जैसे जैसे प्रोडक्शन गिर रहा है, रिसेशन डिप्रेशन में तो बेरोजगारी बढ़ेगी, लेकिन रिकवरी आएगा फिर बूम आएगा तो फिर ये बेरोजगारी कम होने लगेगी, अर्थात ये परमानेंट तो नहीं है। जैसे जैसे बिजनेस साइकिल काम करेगा वैसे वैसे इसकी प्रकृति जो है वो बदलते रहेगी, अर्थात ये परमानेंट नहीं है। तो दो ऑप्शन तो सही नहीं है, तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए, केवल एक। चलिए आगे बढ़ते हैं। गरीबी पर बात। उच्च निर्धनता दर के पॉवर्टी रेट अगर ज़्यादा है उसके क्या कारण है, प्रमुख कारण क्या है? जनसंख्या में उच्च वृद्धि दर बिल्कुल है, बेरोजगारी, आय में असमानता, भूमि संसाधनों की कमी, ये सारे चीज़, इसमें ज़्यादा डिस्कशन नहीं, ये तो इजली समझ में आ रहा है कि ये चारों ही चीज़ों से बेरोजगारी होगी। ठीक है, चलिए। <coughs> भारत में निर्धनता रेखा का आकलन न्यूनतम कैलोरी उप, उपभोग के आधार पर किया गया है। इसका मतलब ये नहीं कि और कोई आधार पर नहीं किया गया, और भी आधारों पर किया गया है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ कैलोरी की बात हो रही है। इस संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, प्रति व्यक्ति के कार्य के आधार पर ग्रामीण लोगों को प्रतिदिन 2400 कैलोरी की आवश्यकता होती है। मतलब कि अगर कोई व्यक्ति गांव में रहता है, ग्रामीण क्षेत्र में रहता है और दिन भर में अगर 2400 कैलोरी वो इंटेक कर लेता है तो वो गरीब नहीं कहलाएगा। इससे कम इंटेक कर पा रहा है तो वो गरीब कहलाएगा, वो गरीबी रेखा के नीचे आएगा, निर्धनता रेखा के नीचे आएगा। शहर के लिए प्रति व्यक्ति कार्य के आधार पर शहरी लोगों को प्रति दिन 2100 कैलोरी की आवश्यकता होती है। मतलब कोई शहर में रहता है और दिन भर में अगर 2100 कैलोरी भी वो इंटेक कर ले रहा है तो वो गरीब नहीं कहलाएगा। उससे कम कराएगा, मतलब कम कैलोरी इंटेक करेगा तो गरीब कहलाएगा और निर्धनता रेखा के नीचे चलाएगा। ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो 20 का सही आंसर है ऑप्शन सी। चलिए अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं। गरीबी रेखा के मापन पर समितियां बनाई गई, उसका काल क्रम अनुसार व्यवस्थित करना है। चलिए यहाँ पर लिख भी देते हैं। सबसे पहले वाई के अलग समिति का गठन हुआ 1977 में, ठीक। फिर लाकड़ावाला 1989 में, फिर सुरेश तेंदुलकर 2005 में, और फिर अंतिम में रंगराजन, ठीक है, 2011 पर। तो वन अर्थात पहले ये, फिर ये, सॉरी पहले ये, फिर ये, फिर फोर, फिर थ्री, टू वन फोर थ्री। इतना ही क्वेश्चन इकोनॉमी पर डील करेंगे। तो पहले को, अ, पार्ट पर 20 क्वेश्चन था, इस पार्ट पर 21 क्वेश्चन था। मैंने कोशिश की है कि कंसेप्ट, इंपॉर्टेंट टॉपिक के कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएं, साथ ही साथ जो लेटेस्ट डेटा है जिसको लेकर बहुत मन में व्याकुलता होती है, वो व्याकुलता भी शांत करने की मैंने कोशिश की है। उम्मीद करता हूं कि इन दो वीडियो से आपको इस इकोनॉमी विषय को समझने में सहायता मिली होगी, देखने का नज़रिया भी थोड़ा सा विकसित हुआ होगा। क्लियर है? मेरा एक दूसरा विषय भी है इंडियन ज्योग्राफी, तो उस पर भी आधारित दो वीडियो आएंगे। तो मैं वीडियो को अब समाप्त करता हूं और all the best for your CGPSC prelims exam. Till then take care, good bye and thank you.